या देवी सर्वभूतेषु मा शक्तिरूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। नवरात्रि हिंदुओं का प्रमुख त्यौहार है। नवरात्रि में रोज़ देवी के अलग अलग रूपों की पूजा की जाती है। इस बार शारदीय नवरात्र की शुरुआत तीन अक्टूबर से हो चुकी है। नवरात्रि के तीसरे दिन यानी पाँच अक्टूबर शनिवार को माता के चंद्रघंटा स्वरूप की पूजा की जाएगी। देवी की इस रूप की पूजा करने से सभी संकटों से मुक्ति मिल सकती है। आइए जानते हैं कि इस बार की माँ चंद्रघंटा माँ की पूजा की शुभ मुहूर्त, आरती, मंत्र और कथा क्या है। तो आइए जानते हैं शुभ मुहूर्त के बारे में। पाँच अक्टूबर 2024 का शुभ मुहूर्त है सुबह सात बज के इक्यावन मिनट से नौ बज के उन्नीस मिनट तक, या फिर सुबह ग्यारह बज के इक्यावन मिनट से दोपहर के बारह बज के अड़तीस मिनट तक। दोपहर बारह पंद्रह से लेकर के फिर एक बयालीस तक कर सकते हैं आप पूजा। उसके बाद सुबह तीन बज के दस मिनट से चार अड़तीस तक भी कर सकते हैं। माँ चंद्रघंटा की पूजा विधि ये है कि शनिवार के दिन सुबह जल्दी स्नान आदि करने के बाद घर में किसी साफ स्थान पर देवी चंद्रघंटा की तस्वीर या चित्र आप स्थापित कर लेना। उसके बाद सबसे पहले देवी माता को तिलक लगा लेना, फूलों की माला चढ़ाइए और उसके बाद जो है कुमकुम, चावल, अबीर, गुलाल, रोली, मेहंदी आदि चीज़ें भी आप चढ़ा सकती हैं। आइए जानते हैं कि माँ चंद्रघंटा की वास्तविक कथा क्या है। तो कथा शुरुआत करने से पहले आप सब माँ चंद्रघंटा को अपने मन में स्थापित करें और उन्हें याद करें। तो चलिए सुनते हैं इनकी कहानी। प्रचलित कथा के अनुसार प्राचीन समय में महिषासुर नाम का एक दैत्य था। उसने देवताओं को भी पराजित कर दिया था। तब सभी देवता त्रिदेवों के पास गए। तब त्रिदेवों ने अपनी शक्ति से एक देवी को प्रकट किया। यही देवी दुर्गा कहलाई। देवी के सर पे चंद्रमा विराजत था, इसलिए उनका नाम चंद्रघंटा कहलाया। देवी ने महिषासुर से युद्ध कर उनका वध कर दिया और इस प्रकार मां चंद्रघंटा पूरे विश्व में प्रख्यात हो गईं।